आप देख सकते हैं कितनी मस्त ग्रेवी बनी है, कम मसालों के साथ और झटपट बनी है और इतनी टेस्टी है कि इस सब्जी को खाकर आपका दिल खुश हो जाएगा। Hello friends, welcome to Anjali kitchen. तो आज बनाते हैं शिमला मिर्च और प्याज की बहुत ही आसान और ज़बरदस्त रेसिपी। अगर आपके पास टाइम नहीं है और चटपटा खाने का मन करता है तो उस वक्त इस सब्जी को ज़रूर बनाएं, सब खुश हो जाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने पाँच शिमला मिर्च ली है। मिर्च ज़्यादा बड़ी साइज़ की नहीं लेना है, इस तरह से छोटी साइज़ की लेनी है और इसे पहले पानी से वॉश कर लेना है। अब इसे करते हैं कट। इसे ज़्यादा बारीक टुकड़ों में कट नहीं करना है, इस तरह से थोड़े बड़े-बड़े टुकड़ों में कट करना है। और ये जो निचला हिस्सा है, बीज है, इसका इस्तेमाल नहीं करना है, इसे फेंक देना है। तो यहाँ पे मैंने मिर्च को कट कर लिया है। अब दो प्याज लिए हैं, प्याज को भी इसी तरह से कट करना है। क्या करना है, ऊपर का छिलका निकाल लेना है और बीच में से कट करना है और फिर एक बार बीच में से कट करना है। मतलब एक ऐसा कट और एक ऐसा कट, बस इसी तरह से प्याज को कट करना है। तो प्याज भी कट हो चुका है, इसे डाल देते हैं शिमला मिर्च के ऊपर। अब इसमें ही एक टेबलस्पून लहसुन अदरक की पेस्ट डालनी है। मसालों में एक टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टेबलस्पून धना जीरा पाउडर, एक टीस्पून हल्दी और आधी कटोरी शेंगदाना पाउडर। शेंगदाना भुनकर उसे पीस लेना है। यहाँ पे मैंने आधी कटोरी टोमेटो प्यूरी ली है। एक मीडियम साइज़ का टमाटर लिया है और उसकी प्यूरी बनाई है। ज़रूरी पॉइंट, टमाटर ज़्यादा खट्टा वाला नहीं लेना है। प्यूरी को भी इसमें डाल दिया है। प्यूरी को अच्छे से मिक्स करना है। इसी के ऊपर थोड़ा सा गरम मसाला डालना है और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। मसाला मिर्च और प्याज को कोट होना चाहिए इस तरह से। अभी तो सब्जी भी नहीं बनी है, लेकिन बहुत ही अच्छा स्वाद आ रहा है। ऐसे ही खाने का मन करता है। बहुत ही आसान तरीका है बनाने का। अब पैन में दो टेबलस्पून तेल डालना है और तेल गर्म होने के बाद उसमें डालना है जीरा, इसे चटकने दे, और तीन लहसुन की कलियां कट करके, दो अक्खी लाल मिर्च और थोड़ा सा हींग डालना है और लहसुन ब्राउन होने तक इसे चलाते रहना है। गैस की फ्लेम हमें कम रखनी है। अब आप देख सकते हैं लहसुन का कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है। अब इसी स्टेज पर इसमें डाल देते हैं मैरिनेटेड शिमला मिर्च और प्याज। अब इस बर्तन को जो मसाला लगा है वो भी बाद में काम में आएगा। इसे चलाते रहना है। स्वादानुसार नमक डाल दिया है। अब गैस की फ्लेम थोड़ी बढ़ानी है, मतलब मीडियम करनी है और इसे कंटिन्यू चलाते रहना है। प्याज और टमाटर सॉफ्ट होने तक चलाना है। इसमें जो हमने टोमेटो प्यूरी डाली है उसका खट्टापन निकलना चाहिए और मसाला भी छूटना चाहिए, तब तक हमें इसे चलाना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्याज और शिमला मिर्च सॉफ्ट हो गई है और मसाला भी छूट गया है, तेल छूटने लगा है और प्याज भी ट्रांसपेरेंट हो गया है।
अब वैसे तो इस सब्जी को ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन इसमें और थोड़ी ग्रेवी और स्वादिष्ट बनाने के लिए हमें क्या करना है, इसमें डालना है एक कप छाछ। दही की जगह मैंने छाछ लिया है। याद रखिए छाछ खट्टा वाला नहीं लेना है। अगर छाछ नहीं है तो एक चम्मच दही और एक चम्मच मलाई लीजिए और उसमें एक कप पानी डालकर उसे फेंट लीजिए और इसमें डालिए। अब बर्तन को जो मसाला लगा था उसमें थोड़ा पानी डालकर उसे भी डाल दिया है। यकीन मानिए इससे सब्जी का स्वाद और भी बढ़ जाता है। अब एक बार सब्जी को अच्छे से मिक्स करना है और हाई फ्लेम पर इसे उबाल आने तक चलाते रहना है। इससे क्या होगा, ग्रेवी फटेगी नहीं, सॉफ्ट होगी। अब सब्जी को उबाल आ गया है, गैस की फ्लेम हमें कम करनी है। इसके ऊपर डालनी है कसूरी मेथी और 10 मिनट तक, मतलब सब्जी होने तक हमें इसके ऊपर ढक्कन रखना है। पाँच मिनट बाद इसे चेक करते हैं। मस्त तेल छूटने लगा है। एक बार मिक्स करते हैं। अगर आपको पतली ग्रेवी पसंद है तो सब्जी बन गई है, लेकिन मुझे थोड़ी गाढ़ी ग्रेवी चाहिए, इसलिए मैं और पाँच मिनट के लिए इसके ऊपर ढक्कन रखूँगी। अब पाँच मिनट हो चुके हैं, चेक करते हैं। वाह मस्त, बहुत ही बढ़िया ग्रेवी बन गई है। आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया ग्रेवी बनकर तैयार है, सब्जी कितनी बढ़िया लग रही है, बिल्कुल रेस्टोरेंट के जैसी लग रही है। ऊपर से डाल देते हैं थोड़ा सा धनिया। तो यहाँ पे शिमला मिर्च और प्याज की सब्जी तैयार है। बनाने का तरीका बहुत ही आसान है और इतनी टेस्टी है कि इस सब्जी को खाकर आपका दिल खुश हो जाएगा। और ये सब्जी दिखने में जितनी सुंदर लग रही है उतनी ही खाने में स्वादिष्ट है। तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और सब्जी अच्छी लगी तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। और हाँ, लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।